तो गाइस मैं हूं अंकित और आप देख रहे हैं Wrestling Fans Network. शुरू करते हैं गाइस अपनी बात को हम लोग सबसे पहले Cody Rhodes एंड Gunther के मैच से। अब तो लगता है भाई कि इनका ही मैच होने वाला है Crown Jewel का main event, because updates निकल के सामने आ चुकी है। देख सकते हो आप भाई यहाँ पे ये वाला ट्वीट कोरी का ट्वीट है पीडब्ल्यूएन वाले का, कहना है इनका as of October twenty fourth Cody Rhodes versus Gunther was set to main event Crown Jewel, working to verify if that's still the case today as the show is in a few hours. तो यहाँ पे कहा जा रहा है भाई कि अक्टूबर ट्वेंटी फोर्थ, चौबीस अक्टूबर को भाई डब्ल्यू डब्ल्यू वालों ने डिसाइड करके रखा था कि Cody Rhodes एंड Gunther के ही मैच को Crown Jewel के main event में डालेंगे, लेकिन अभी कुछ लॉक नहीं है, ये वेरीफाई करेंगे भाई, पता लगाएं कि क्या होता है क्या नहीं होता है। अगर ये मैच स्टिल लॉक्ड है main event के लिए तो ये बता देंगे, नहीं है तो भी बता देंगे। तो अगर ये बता देते हैं भाई साढ़े दस से पहले तब तो मैं आपको बता ही दूंगा, अगर लेट होता है तब तो आपको पता चल ही जाएगा। तो फिलहाल भाई एक्सपेक्टेड है कि इनका ही मैच main event करेगा। सिर्फ इतना ही नहीं भाई, बल्कि एक और आप देख सकते हो कि ये टीजर है यहाँ पे निकल के सामने वाइपर रिपोर्ट्स की तरफ से। इन्होंने भाई वो फोटो पोस्ट करी है Gunther एंड कोडी की, तो शायद यही वाला मैच main event करने वाला है मोस्ट लाइकली। अब इसके देखो दो पॉजिटिव नेगेटिव्स हैं। एक तो भाई कि रिंग वाला वो जो कॉन्सेप्ट लेकर आए I think अच्छा है, रिंग वाला कॉन्सेप्ट है तो शायद कुछ यूनिक हो जाएगा, टाइटल वाले से तो काफ़ी बेटर है। लेकिन एक नेगेटिव यहाँ पे ये है ना कि उसका भी कोई, कोई फ़ायदा है नहीं, उससे भी कुछ क्या ही चेंज हो जाएगा। इसमें रोमन रेंस का मैच अगर स्टार्टिंग में हो जाएगा तो लोगों का फ़ायदा है कि जो सिर्फ रोमन का मैच देखना चाहते हैं सिर्फ इंडिया में, वो देख के जा सकते हैं सोने, बाकी नहीं तो main event में होगा तो पूरे शो के लिए जागना पड़ेगा। तो फिलहाल ये कुछ है भाई condition Cody Rhodes and Gunther के मैच को लेकर, मोस्ट लाइकली यही main event होगा। अगर और कुछ अपडेट आएगी तो मैं आपको बता दूंगा, ट्विटर वगैरह पे फॉलो कर लेना एंड Whatsapp channel पे अगर वीडियो बनाने के बाद आती है कोई अपडेट लेट नाइट तो मैं आपको बता दूंगा। लेट नाइट तो आएगी क्या भाई, साढ़े दस में पता चल जाएगा, लेकिन फिर भी भाई आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Gunther को लेके। तो भाई Gunther ने चैलेंज करा है बिल Goldberg को। अभी डब्ल्यू डब्ल्यू एस्पेनॉल के साथ बात करते हैं Gunther एंड कहते हैं Goldberg के बारे में, if push comes to shove and he यानी Goldberg thinks he wants to get back into the business and wrestle again, then I'm happy to teach him a lesson. इनका कहना है कि अगर उसके अंदर फिर से चुल होना, अगर वो फिर से आना चाहता है, वापस आके रसल करना चाहता है इस बिजनेस में आके, तो then उस कंडीशन में भाई मैं तो बड़ा खुश हूँ इस चीज़ के लिए, क्योंकि मैं उसे एक लेसन दूंगा, यानी कि मैं उसे सिखाऊंगा कि कैसे काम करते हैं, क्या करते हैं, रिंग के अंदर अच्छे से बताऊंगा उसे कि कैसे कम्पीट करते हैं, यानी कि धमकी देते हैं कि अगर वो आने की सोचता है भाई तो सोच ले, क्योंकि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ, मैं उसे एक अच्छा लेसन दूंगा, सिखाऊंगा उसे, बताऊंगा उसे कि क्या कहते हैं रेसलिंग, क्या होती है रेसलिंग। तो Gunther भाई Goldberg के बारे में फिर से कमेंट करते हैं, Goldberg ने भी Gunther के बारे में कमेंट करके रखा है। इतना सब कुछ हो रहा है भाई, तो आप क्या सोचते हो इसके बारे में? तुमको लगता है भाई कि डब्ल्यू डब्ल्यू वाले इस मैच को नहीं कराएंगे? मुझे कोई सेंस नहीं लगता है कि अगर डब्ल्यू डब्ल्यू वालों को इस मैच को नहीं करना होता तो then वो ऑफिशियल एस्पेनॉल वाले अकाउंट पे Gunther से ये वाली बातें करवाते हैं। मुझे नहीं लगता है कि इसका कोई सेंस बनता है। फिलहाल भाई ये वाला मैच तो डेफिनेटली होगा। क्वेश्चन है कि क्या Crown Jewel में हमें देखने को मिलेंगे Gunther, क्या इस कारण से Cody Rhodes जीत जाएंगे? देखना होगा भाई। फिलहाल तो भाई आपके अकॉर्डिंग क्या ये मैच होना चाहिए, हाँ या फिर ना, कमेंट करके बताना। एंड क्या Goldberg को Crown Jewel 2024 के अंदर ही वापस आ जाना चाहिए, क्या आज रात ही वापस आ जाना चाहिए, हाँ या फिर ना, लिख के बताना। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि final boss great one the Rock को लेके।
Rock को लेके भाई मैंने आपके साथ एक अपडेट शेयर करी थी डेव मेल्टजर की, जहां पे वो कह रहे थे भाई कि Rock जो है पॉसिबली रेसलमेनिया 41 में आके भी main event नहीं करेगा। यानी उनका कहना था कि अभी कुछ भी इसने कमिट नहीं करा, तो अगर आ भी जाता है तो शायद अभी चांसेस कम है कि वो main event करेगा। अब इसके ऊपर भाई और अपडेट है, इनकी अपडेट है, मैं आपको बता देता हूँ। After the Rock's denial on Instagram about his status for WrestleMania, Dave Meltzer said on Wrestling Observer Radio that he checked with the WWE source and nothing's changed. कहना है कि कुछ भी बदला नहीं है, इन्होंने जो पहले रिपोर्ट करा था वो इन्होंने सही करा था, अभी भी सेम स्टेटस है। इसके बाद Meltzer says Rock has not committed for WrestleMania 41. Since the initial report, the Mania poster came out and Rock is not on it. Meltzer said if he is on the show and confirmed on the show, his face is front and center. Obviously, there's still plenty of time and things can change if Rock's schedule permits. कहना है इनका कि भाई सिंपल सी बात बता रहा हूँ, मैंने अपने सोर्सेज से बात करी, उनका कहना है कि स्टिल भाई Rock ने कहा नहीं है कि वो रेसलमेनिया 41 में आएंगे, कुछ भी लॉक नहीं है। उसके बाद कहते हैं भाई कि आप देखो पोस्टर भी निकल के सामने आया है रेसलमेनिया 41 का, वहाँ पे Rock है ही नहीं, कहीं पे नहीं है, आगे पीछे दाएं बाएं ऊपर नीचे कहीं नहीं है। कहते हैं कि अगर Rock ने कमिट करा होता ना तो पोस्टर पे सबसे आगे होता, बीच में होता, सेंटर में होता, फ्रंट एंड सेंटर होता। वो बात इनकी सही है, सेंसेबल है, because Rock भाई होंगे तो बिल्कुल बीच में होंगे, लेकिन बात है कि डब्ल्यू डब्ल्यू ई अभी से भाई सब कुछ स्पॉइल नहीं कर देगी ना। Rock ने कमिट करके रखा भी होगा, मुझे बिलीव करके रखा होगा, करके रखा होगा तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई भाई अभी अप्रैल में होने वाले रेसलमेनिया के लिए पोस्टर जो रिलीज कर रही है, पहला प्रमोशनल पोस्टर है, ऑफिशियल वाला भी नहीं है, पहला प्रमोशनल है, वो इवेंट वाला डायरेक्ट नहीं है। तो इसी पोस्टर में भाई ये Rock को डाल देंगे ताकि लोग मान के बैठ जाएं कि हाँ भाई अब तो आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा Rock वर्सेस रोमन, यानी तो Rock वर्सेस कोडी, नहीं तो Rock रोमन कोडी का ट्रिपल थ्रेट मैच। तो ये क्यों ही करेगी डब्ल्यू डब्ल्यू ई भाई, सिंपल सी चीज़ है। तो डब्ल्यू डब्ल्यू ई टिकट्स तो इनके ही नाम पे, बाकियों के नाम पे बेच रहे हैं, लेकिन एंड में Rock ऐड होंगे, डेफिनेटली होंगे यार। फिलहाल ये कुछ है भाई रेसलमेनिया 41 में Rock के इन्वॉल्वमेंट को लेकर अपडेट। बाय the way भाई रेसलमेनिया 40 का भी एक पोस्टर तो पहले निकल के, ग्राफिक वगैरह निकल के पहले ही सामने आया था पिछले साल भी इसी टाइम के अराउंड, लेकिन उसमें भी कहाँ Rock थे, नहीं थे ना भाई। तो इसका मतलब ये थोड़ी था कि वो रेसलमेनिया 40 में नहीं आए, 40 में आए, तो ये समझ नहीं आता मुझे क्या कहना चाहते हैं। सेम होगा रेसलमेनिया 41 में भी, बस आप देखते जाओ। आगे बढ़ते हैं गाइस, बात करते हैं अगली स्टोरी के बारे में जो कि Crown Jewel के एंडिंग को लेकर कुछ घंटों में इवेंट चालू होने वाला है भाई। एंड Crown Jewel के एंड में, जो कि शायद एक नहीं तो डेढ़ नहीं तो दो बजे खत्म होगा इवेंट, आपको कुछ मैसिव सरप्राइज देखने को मिल सकता है। कंफर्म बिल्कुल नहीं है, लेकिन भाई चांसेस काफी ज्यादा हैं, काफी हैवी चांसेस हैं। सपोज अगर रोमन रेंस का मैच main event होता है, जिसके चांसेस अभी थोड़े कम लग रहे हैं, कुछ घंटे में सब कुछ क्लियर हो ही जाएगा। सपोज अगर रोमन का मैच main event होता है तो हाई चांसेस हैं भाई कि सेमी ज़ेन आके सेव करेंगे। हो सकता है कि सेमी ज़ेन आएंगे, रोमन रेंस वगैरह को हेल्प करेंगे जब वो बीट डाउन फेस कर रहे होंगे न्यू ब्लड लाइन के हाथों तो, या नहीं तो शायद कोई न्यू ब्लड लाइन मेंबर आ सकता है, उसके भी चांसेस हैं सोलो की साइड से, या नहीं तो बैड ब्लड की तरह भाई सेम अगेन Rock आ सकते हैं। अब अगर ये वाला मैच main event नहीं होता है तो then बात करते हैं। Then अगर ये मैच main event नहीं होगा तो definitely Cody versus Gunther main event होगा। अगर Cody versus Gunther main event होता है तो मोस्ट लाइकली भाई आपको Goldberg देखने को मिल सकते हैं कोडी को जिताते हुए Gunther को कॉस्ट करके। ये भी नहीं होता है तो बहुत कम पॉसिबिलिटीज है, बहुत ही कम पॉसिबिलिटीज है, बिल्कुल 0.11%। वो ये है कि क्या पता भाई Rock एक बार फिर से आके बैड ब्लड की तरह वो फेस टू फेस वाला सेगमेंट क्रिएट कर दे छोटा सा कोडी के साथ में। इसका चांसेस बिल्कुल नहीं है, लेकिन Goldberg के चांसेस ज़्यादा हैं। तो अगर भाई आपको गुंथर एंड कोडी का मैच main event करते हुए दिखेगा तो Goldberg के चांसेस बढ़ जाएंगे। बाकी इधर अगर आपको रोमन का मैच main event करते हुए दिखेगा तो then भाई सेमी जेन के आने के चांसेस बढ़ेंगे, या नहीं तो हो सकता है कि उधर साइड से कोई एक और न्यू ब्लड लाइन मेंबर आए, मे बी टाला टोंगा यानी कि हिकोलियो। तो फिलहाल ये कुछ एक्सपेक्टेशंस Crown Jewel से। चांसेस है भाई कि एंडिंग शॉकिंग होगी। अगेन ट्रिपल एच ने बोला कि हिस्ट्री मेकिंग वीकेंड है ये, तो होना भी चाहिए भाई। आगे बढ़ते हैं हम लोग, बात करते हैं गाइस अपनी नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी के बारे में। देख लेते हैं भाई Final Crown Jewel का मैच कार्ड क्या क्या कंफर्म है, एक आखिरी बार देख लेते हैं, एक आखिरी नजर डाल लेते हैं। तो WWE ने कंफर्म करके रखा है भाई Gunther एंड Cody Rhodes का Crown Jewel टाइटल मैच, हम सबको पता है। रोमन रेंस का मैच होने वाला है टैग टीम मैच, जहां पे रोमन, जे एंड जिमी होने वाले हैं एक साइड, दूसरी साइड आपको ब्लड लाइन देखने को मिलेगी, न्यू ब्लड लाइन, एंड वहां पे I guess भाई सोलो सिकोआ, जेकब फाटू, टामा टोंगा होंगे, कंफर्म नहीं है लेकिन Jacob Fatu most likely match में होने वाले हैं। इसके बाद कंफर्म किया गया भाई अपना लिव मॉर्गन एंड नाया जैक्स का मैच, ये भी Crown Jewel चैंपियनशिप के लिए। उसके बाद आपको यूएस टाइटल मैच देखने को मिलेगा, एलए नाइट डिफेंड करेंगे टाइटल को against Andrade and Carmelo Hayes. शायद यहाँ पे न्यू चैंपियन आपको कोई देखने को मिल सकता है, लोग चाहते हैं ऐसा। इसके बाद भाई सिक्स, सिक्स भी नहीं भाई sorry, eight women tag team match है, बिकॉज ये fatal four way tag team match है वेमेंस टैग टीम चैंपियनशिप्स के लिए। ये मैसिव मैच हो सकता है, अच्छा मैच हो सकता है अगर इसको ढंग से भाई ये लोग रिंग में प्ले कर देती हैं तो। उसके बाद Bronson Reed and Seth Rollins का मैच है, बिल्ड अच्छी है, अच्छा मैच होगा I believe. And personal match है एक थोड़ा सा, ये है Kevin Owens and Randy Orton के बीच में। तो ये भाई final updated card Crown Jewel 2024 का। सात मैचेस हैं, काफी टाइम बाद WWE भाई इतने सारे मैचेस के साथ में सऊदी आ रही है, तो अच्छी बात है भाई। देखते हैं कितने बजे खत्म होता है भाई। एक्सपेक्टेड मुझे लगता है कि शायद एक या डेढ़ बजे तक तो खत्म हो जाएगा। डेढ़ मोस्टली मुझे लगता है कि भाई मैक्स टू मैक्स जाएंगे तो डेढ़ तक जाएंगे, या नहीं तो दो, उसके आगे तो नहीं जाने वाले हैं मुझे ऐसा लगता है। बाकी फिलहाल भाई इस वीडियो के लिए यही सारी अपडेट्स थी। तुरंत मिलूंगा मैं आपसे एक और वीडियो के साथ में। मैं होप करूंगा कि साढ़े दस से पहले मैं एक और वीडियो डाल सकूं, बिकॉज कुछ चीज़ें और है भाई, फाइनल ऑड्स वगैरह है कवर करने को, तो वहाँ पे कवर कर लेंगे, नहीं तो ये वीडियो भाई बहुत लंबी हो जाती। तब तक के लिए गुड बाय। सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब करो, मिलूंगा आपसे तुरंत मैं जल्दी से, तो चैनल पे एक्टिव रहो। तब तक के लिए गुड बाय, thanks for watching.